बड़े बज़र छोटे भाई और मेरी उमर के नवजवानों को मेरा प्यार भरा नमस्कार भरपूर पैसा पर खेले कैसा में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बेल्ट होल्ड बेरिश केंडल स्टिक पैटरन पिछले वीडियो में हमने बुलिश केंड मैं बेरिश宏पा लकook है आज तो पिछले जो प्राइस है उसके नीचे ही बीच में ही वह लगाज हो जाता है और अगर बियरिश्च पेटरन है तो भी पिछली प्राइस है उसके बीच में ही ख्लोस हो जाता है वह कैसे हम आपको अभी बताएंगे सबस्ए पहले हम ये यहां पर इस तरह से open point होगा उसका ठीक है यहां पर सबसे दिन के बिलकुल ऊपर open होगी और धीरे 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 प्राइस नीचे आने लगेगी और यह जो पहले वाला जो candle है इस candle के बीच में ही कहीं बंद हो जाएगी थोड़ा सा नीचे आ सकती है और उसक पड़ लेते हैं तेजी के ट्रेंड के खिचाओं के बाद है एक मंदी अलाव केंडल स्टिक होते हैं शिरुवाती मुल जो दिन के लिए उच्छ हो जाता है पिछले दिन की तुलना में अधिक होता है जैसे कि यह बन गया है यह pattern बन गया है यह अब trend में जा रहा है यह एक लेकिन यह इस candle के बीच में ही close हो जाएगी अगर आप यहां से एक line खिचेंगे तो उस candle के बीच में ही उपर ही close हो जाती है तो यह इसका कहना है थोड़ी नीचे की तरफ चाया होती है लेकिन उपर की तरफ चाया नहीं होती है ओके अगर यहां से यह candle अगर यहां से open हो यह ना एक बार तो इसके उपर बिल्कुल भी नहीं जाएगी और उपर जाने की बार वापस इस तरह से नहीं आती है उपर की सैडों भी नहीं बनती है यह बिल्कुल भी नहीं बनती है जहां से एक बार उपन हो गई उसके बार प्राइस नीचे ही आएगी कैंडल नीचे ही बनेगे अगर सैड़ों भी बनेगी तो नीचे की तरफ बनेगी तो यह कहना है उसके बाद में बेरिश होता है जिसका रण टॉप में बने तो बेहंतर अगर लगातार मंदी चल रही है तो मंदी जारी रहने के लिए बीच में भी बन सकता है कोई जरुरी नहीं है लेकिन होता है वो क्लोस से ज्यादा दूर नहीं होता है वैसे ही इसका जो लो है वो भी क्लोस से दूर नहीं होता है मैं एक बार ग्राफ बना के आपको बता देता हूं कि कैसे यह होता है यह मानलो अब ट्रेंड चल रहा है उसके बाद यह कैंडल यहां पर बन गया है एक यहां प पिछले candle का low है अब इसके close से कोई मतलब नहीं है इसका close है पिछले candle का इससे मतलब नहीं है अभी आज जो candle बनेगा वो bearish belt hole बनना है तो उसकी opening कहाँ पर होगी यहाँ पर होगी, सबसे उपर opening होगी उसके बाद वो padman धीरे-धीरे धीरे-धीरे-धीरे-धीरे नीचे आएगा वो candle धीरे-धीरे नीचे आएगा इस तरह से इस तरह से नीचे आता रहेगा और उसके बाद यहाँ पर उसके उस candle के मतलब यह जो candle बन रहा है अभी उसके दिन के नीचले स्थर पर ब्रबंद होता है ठीक है मान लो कि यहां पर यह इसकी body बन गए उसके बाद यह थोड़ा साइडो बना दिया यहां पर नीचे और यहां से नीचे आके वापस से उपर घुम गया है लेकिन price क्या है पहले वाले जो bullish pattern में क्या है price को नीचे जाने से रोकता है है ना तो ये क्या करेगा अब फ्राइस को उपर जाने से रोकेगा यह इसने 3.5 तो बना दिया लेकिन वहां से उपर घुम गया और यही पर इसने close कर दिया है ठीक है ज़्यादा उपर नहीं जाने दिया price को ठीक है क्योंकि दबाव है दबाव है ना क्योंकि अभी बेरिश पैटर्न बनना है तो दबाव है उपर नहीं जाने देगा प्राइस को और उसके बार यह दिखे जो पहले वाला जो कैंडल है इसे हम एक नंबर कैंडल देंगे और यह जो अभी बन रहा है अभी जो कैंडल बन रहा है वह आज का आपको पता ही है सबसे उपर बन रहा है तो एक नंबर कैंडल के जो आप देखेंगे तो उसके बॉड़ी के उपर ही इसने जो भी अपना कारेकरम किया है सब अपना उपर ही किया है ना उसका लो भी उपर ही है क्लोज भी उपर है उपन भी उपर है सब कुछ उपर ही है उसमें सि से दी होता है कि इसकी जो ओपन है यो बहुत ज्यादा होती है पीछले मतलब चार्ट में अगर आप देखेंगे तो अगर पैटन बनना है तो उस पिरेट के दवरां सबसे उपर आज जो प्राइज वो होती है और उसके बाद वो धीरे धीरे उसके उपर फिर वो नहीं जाती है उसके उपर इस तरह से सैडो नहीं बनाती है बिल्कुल वो इस तरह से धीरे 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 करके नीचे आती है ठीक है और उसके बाद ये इस तरह से आपको पैटन फाइड आट होगे रेट कलर में होता है यह और अक्सर दिखे जाते हैं यह pattern लेकिन ध्यान रखना अक्सर देखे जाने वाली चीज जैसे कि पहले वीडियो में हमने बताया था कि ज़्यादा valuable नहीं होती है लेकिन अक्सर हमें अगर pattern यह दिखते हैं तो हमने हम चार्ट में जाते हैं देखते हैं कि किस तरह से हमें pattern मिलता है या नहीं मिलता है अभी हम अपने चार्ट पर आ गए हैं और pattern को हम तूनने की कोशिश करते हैं देखिए अगर आपको market में अच्छा ठीकना है अच्छा profit कमाना है तो आपको इस तरह से जो मैंने lines खीच रखि pattern लंबी तेजी के बाद यह बनता है तो अभी हम इस वक किरावट देख रहे हैं और तेजी का माहौल देखते हैं अभी यहां पर एक pattern दिख रहा है लेकिन यह अच्छा बेल ठोल नहीं क्योंकि इसकी सैडो जो है ना यह बहुत ही लंबी सैडो है आप इस सैडो को देख र लंबी है तो इसे हम नहीं समझ सकते हैं हम आगे कोई और pattern ढून लेते हैं एक pattern हमें मिला है और यहां पर आप देख सकते हैं बीचे से तेजी आ रही है और उसके बाद यहां से भी एक तेजी बन गए यहां पर एक pattern बन गया था गिरावट के लिए इसे इंगलफिंग pattern बो दिया था हमारा जो pattern है यहां पर है हमारा जो pattern है अब मैं आपको पहले इस तरह से बता देता हूं थोड़ा सा बड़ा करके यह देखिए इस तरह से हलका सा में बड़ा कर लेता हो पहले यह pattern हमारा है पीछे से एक तेजी आ रही है और उसके बाद ये एक नमर का कैंडल है ये कैंडल जो है ये एक नमर का कैंडल है और ये जो दो नमर का कैंडल है ठीक है ये वाला इसकी ओपनिंग प्रैस दिखिए पीछले वाले कैंडल से बहुत ही उपर है लेकिन बाद में इसके उपर नही बहुत चल जाता है लेकिन पिर भी अगर नहीं जाता प्राइस तो बहुत अच्छा रहता लेकिन पिर भी मानलो ये थोड़ा सा उपर गया है तो कोई बात नहीं लेकिन उसके बाद प्राइस नीचे आना शुरूर हो गया और उसके बाद दुबार आई है उपर नहीं गई है और यह ऐसे नीचे आई नीचे आई नीचे आई और उसके बाद वापस इसने प्राइस को उपर ले जाने की कोशिश तो की है लेकिन ज्यादा प्राइस को उपर नहीं ले जा पाया है ना तो यह से हम समझ सकते हैं कि यह बेलड होड बेरिश पैटर बन रहा होगा उस दिन अगर आपने देख़ा होगा बाजार में न्यूज अगर खराब हो गई होगी तो इस पैटर ने बहुत ही अच्छा काम किया होगा है ना अगर मानलों कि न्यूज अच्छी होती है पै news होनी चाहिए, तो pattern बहुती अच्छा लाबडायक होता है, बहुती effective काम करता है, है ना, अगर आपका pattern है, कोई मागने लोग अपका bullish pattern बन गया है, कोई भी आप का यहाँ पर bullish pattern बन गया है, और बाज़ार में नीज passage लिए खराब है, निइव नियूज है अगर निगितिव नियूज है तो वह bullish pattern क्या काम करेगा, कुछ नहीं काम करेगा, वो neutral हो जाएगा, फेल हो जाएगा और यूज ही अच्छी न्यूज है मार्केट के लिए ठीक है खराब यूज नहीं है अच्छी न्यूज है तो फेल हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से भी ध्यान रखना थीक है नीूज पैटरन बनने के बाद है नीूज के उपर एक पर पर फ्लेश जरूर कर लेना कि हैं नहीं तो कोई फैल्ली नहीं है पैटन की सबसे बहुत ही इंपोर्टन हो दिये निवस मार्केट के लिए तो अगर पैटन बनता है तो एक बार जरूर पढ़ लेना कहीं पर भी पर या पेपर में या खुछ से ढून लेना, कि news क्या बोल रही है, अगर neutral है, pattern बन गया है, news neutral है, तो चलेगा, लेकिन pattern बन गया है, news pattern के favorable नहीं है, तो फिर नहीं चलेगा भई, ठीक है, pattern fail करतेगा, तो चलिए, यह pattern अच्छा है, क्योंकि आगे गिरावट बहुत तेज हुई है, हम देखते हैं, pattern बन गया है, अध्या रखना, यह pattern है वो, यह pattern, उसके बाद अगर हम देखेंगे, तो देखें मार्केट में कितनी अच्छी गिरावट हो गई है, तो इसे बोलते हैं, अच्छे pattern, इसे लिए मैंने क्या क्या है, ढून रहा था, लेकिन मैंने यह जो shadow है, हल किसी उपर वाल थे, theory हम पड़ रहते हैं, तो यह नीचे की shadow थी, उपर की shadow बिलकुल नहीं थी हमारे थेओरी में, लेकिन यहाँ पर यह बन गया हलके सी, उपर की shadow यहां से यहां तक की, तो यह acceptable नहीं है, यह pattern हो ऐसे fail है, लेकिन यहाँ पर अगर गिरावट दिखा जाए, तो गिरावट को देखते हुए हमने इसे क्या किया है, सिलेक किया था, इस तरह से आप pattern ढूनेंगे, ढूनेंगे तो आपको मिल सकते हैं, एक बार और ढूने की कोशिश करते हैं, और उसकी बाद वीडियो को हम finish कर देंगे, एक चीज़ में आपको बताता हूँ कि आप कहेंगे कि यह भी रही होती है, ठीक है, तो यह pattern ही है, क्योंकि यहाँ पर आप सोचेंगे, गिरावट यहाँ पर भी हुई है, तो यह भी pattern बन गया, लेकिन नहीं है, क्योंकि यह जो दो नमबर की candle है, पहले वाली candle से बहुत ज़्यादा उपर open होना चाहिए, और वहां से फिर दीर दीर नी जादा है, नीचे वाली shadow की तुलना में, तो उसे भी हम accept नहीं करेंगे, अच्छा, एक pattern यहाँ पर भी है, इसे भी आप pattern नहीं समझेंगे, क्योंकि गिरावट तो खेर हुई है, इसके बाद में भी लेकिन यह pattern नहीं है, पहले वाली candle की बिलकुल उपर ही open ही और उसी के close हो गई है, ठीक है, तो यह भी आप pattern नहीं करेंगे, क्योंकि इसके body जो है, उसके अंदर भीतर close होना चाहिए, इसकी body जो थी ना, यह इसकी यहाँ इसके बीच में कहीं close होना चाहिए था, क्योंकि बहुत ही जादा उपर close हो गई है, तो यह भी काम नहीं किया है, इतने अच्छे से काम नहीं किया है, काम तो किया है, गिरावट दिया है, लेकिन इतने अच्छे से गिरावट नहीं दिया है, शौर्ट ट्रेंड वालों के लिए या option खिलने वालों के लिए यह फाइदा दिया होगा, तो चले और pattern हमें नहीं मिला है, एक pattern यहाँ पर मुझे मिल सकते दो चार दिन पांच दिन गिरने के पाथ दिन एक रैंजबॉंड जाने के बाद फिर प्राइस गिरी है इतना तो हम इतजार महीं कर सकते कि हमें चाहिए कि पैटन बन गया और आगे उसने अपना असर दिखाना शुरू हो गया तबी तो हमें फाइदा होगा क्यों हम बेरिश पैटर्न में पोजिशन लेते हैं तो मार्केट गिरना चाहिए अगर मार्केट रेंज बॉंड चलेगा तो थोड़ी हमारा फाइदा होगा नहीं होगा ना तो लोन सप्या चाहिए यहां पर यह पर दे को फाइदा ना है वैक्सर्ण बंन गया तो यहीं पर से मारॉट हो जाना चाहिए था तो यह लोगूति पोजिशन ली होगी तो अगला दिन गिरा वटका था यह तो यहां पर दिक रहा है अगर आगलो एक दिन के लिए जिसने भी ट्रेड लिया होगा शॉट का शॉट का तो उसको फाइदा होई गया क्योंकि यह पैटर्ण गया और अगले दिन मार्केट एक दिन के लिए गिर ग बुलिश होता है एक बुलिश होता है तो बुलिश पैटर हमने पिछले वीडियो में देखा था अब उसकी लिंक भी आपको देंगे डिस्क्रिप्शन में अगर आपको देखना है तो और यह बेल ठोड का बियरिश पैटर्न है मिलता है नेक्स्ट वे में किसे और के साथ तब तक के लिए गुट बाइन विश्कार टेक केर